वेल्कम बेक टो दी चैनल माइनम इस गगंदी पर इस वक्त हूं मैं हमाचल में मैं हूँ ओल्ड मनाली में और यह एक एपल और्चड फार्म है जहां पर मैंने अपना टेंट लगाया हुआ है तो आपको दिखाता हूं फड़ी देर वे तो गईज यह मेरा टेंट है यह मैं बूल्ड मनाली में इस वक्त है और यहां बन रहा है राजमो बल रहा है राजमा चावल खाएंगे जहर में बनाते हैं तो तैयारी अभी से शुरू कर लें और इस प्रपर्टी में मैं रुक हो यह एं फार्मा हूँ जहर पल गां तो मैंने जगा के लिए पे किया हुआ है बहुत ही बड़ा है और आपको बाहर का वियू दिखाते हूं और यह इमारा चोटा से किच्छन है अब आपको बाहर का वियू दिखाता हूं चलिए और यह कुछ वियू है बहर का यह पूरा एपल का फार में चैरी एन एपल का यह देखो और यह आसपस होटल है और यह उपन एरिया जामें रुका हूं यहां पर मैंने अपना टेंट पिछ किया हुआ है यह देखिए और क्या वियू है सामने बहुत इच्छी जगा है यह हमारा टेंट खाने की तैयारी कर रहे है खाना बना ले फिर बाते करते हैं फिर आसपास में घूम गया आपको दिखाता हूं जगा यहां पर तो अभी प्याज कट रहे है इसको मिक्सिंग यह मैं चोटा सा पोटेबल साथ में रखता हूं तो इस एचा उसे इस पेस्ट बने गाज़ का यह टो मैं जो काते से तो मोटार गाह जैके इसको बहुनरी चालीगे शड़ी कर दो हां कर दो हैं कि पने कर दो है क्या गएंश्याड तो गेवी डेवी अडिर मसालें डालें और उसमे श में डालें राजमा अग कि अमेंगे बन गें इसमें मसाले डालते हैं और फिर आगे बनाते हैं आप अब पखे रखे जाएंगे एठोड़ हुआ एठोड़ से लिए यह राजमा बन चुके हैं तो मैंने टिफिन में डाल दिये थे कि अच्छे से स्मेल हो जाया और उसके ओपर अलिगानो डाल दिया अलिगनो साजी काते हैं देखते हैं कि ऐसा बना है अब बताते है रिवियू और आप भी कमेंड में बताना लिखने में कैसा लग रहा है हुँँ मुझे तो पसंद आए आपको रैस्पी चाहिए तो बता देना तुना के बताना मेरे को कैसा बना है हुँँ नमक को अमक सब एक दम परफेक्ट है है अलो अभी ये खाते हैं कि श्राम को मनाते है पास्ता अब बशात कर भी सोचने है कर्मीन काफी है इस टाइम मनाली साइड़ा है इस टाइम टैंपरेचर है और इस टाइम टैंपरेचर है यहां पर बनाली में आप अब बनाली में टैंपरेचर है और रात का लो जाता है साथ तक और रात को इतनी ठंड नहीं है बजब हवाच चलती तब थड़ी बढ़ ठंड लगती है जादा नहीं तो इतनी ठंड नहीं है अभी क्राउड भी इतना नहीं है चोड़े रेस्ट करते हैं और फिर शाम को पास्ता बनाते हैं चार पांच बजेख करी चलिए तो गाइज अभी बन रही है चाह चाह पीते है पास्ता हम ने खा लिया चाह बन दिया तो चाह पीया तो गईज बाहर घूमने आया था टाइम हो रहा है साड़े पांच और वेली देखो याल गाइज वैली देखो कितनी प्यारी है यार व्यू देखो यार सामने है ना शांदर व्यू मेरे पीछे तो वहां यहां से थोड़ी दूरी है 200 मेटर है मुश्किल से तो ऐसे घूम के नदी के बास से फिर वहां पे टेंट वाली जगह पे चले जाएंगे वहां से निकला है और नीचे नदी के पास आ गया है वह देखो नदी है पूरी यहां पर बस यहां से सड़क पकड़ते हैं फिर वहां से पुल के पास पहुंच जाएंगे ओल्ड मनाली के पास वियू देखो यार कितना अच्छा है नीचे नदी बहरी है चली आगे बढ़ते हैं यहां से सोचा गाइज आपको नीचे तक नदी जिखा दूँ इसलिए मैं नीचे उतर आया थोड़ा था वहां से एक छोटा सा रस्ता जाता था नीचे की तरफ तो दियू देखो क्या बड़िया भी और सामने फॉरस्ट है पूरा इधर भी है पर इधर जादा डेंस फॉरस्ट है चलिए थोड़ा आगी तक चलते हैं आँ तक अगर देख रहे हैं मेरे पीछे क्या फियू है बहुत अच्छा फियू है यार अगर पसंद आए तो कमेंट करके दूरू बताना कि वीडियो में आपको क्या अच्छा लगा तो ऐसी वीडियो और लेके आता रहूंगा मैं अगर तक चलते हैं आगी तक चलते हैं देखते आगे क्या है आगे अगया अब देखो यहां पर दो नदिया करेक्टोरी यह जो इदर और उल्ड मनाली से आ रही है और एक जो इदर से आ रही है पुरतांग साइड से अटर डलना साइड से और यह दोनों यहां पर मिल रही है करेक्टिंग पॉइंट यहां पर चलते हैं वापिस क्योंगे नदी के पास आना अलाव नहीं है इस साइड़ खास करके उस साइड कोई प्रॉब्लम नहीं है इस साइड वां लिखा हुआ था यार क्या व्यू है चलिए चलते हैं वापिस कानवाना खाली है बस अब सोने की तैयारी है और वीडियो कैसी लगी कमेंड में जरूरा दाना मिलते हैं ऐसी किसी नहीं वीडियो में तब तक के लिए बाई टेक कर लब यू आल पीस